bache hue chawal से बहुत ही चटपटा सा, बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बनाएंगे। जब कभी भी चावल बच जाता है तो समझ नहीं आता है हम चावल को क्या करें, तो इससे हमें फेंकना नहीं है। बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता हमें बना लेना है, जिससे कि पेट भरेगा पर मन नहीं भरेगा। तो चलिए फिर देर न करते हुए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमें कच्चा चावल, पका हुआ चावल ले लेना है। यहाँ पे जो घर में नॉर्मल चावल बनता है वही चावल हमें ले लेना है। और ये बचा हुआ चावल है, चावल जब बच जाता है तो हम इसको फेंकते नहीं हैं, इसका हम रीयूज कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इसको अब डाल देंगे मिक्सी के जार में पीसने के लिए। तो यहाँ पे हम जितना आपको क्वांटिटी में बनाना है उतना चावल ले सकते हैं, मतलब कि जितना चावल बचा है उतने चावल का आप बना सकते हैं। यहाँ पे हम चावलों को मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे और इसमें अब हमें डाल देना है दही। तो यहाँ पे हम दो बड़े चम्मच दही ऐड कर रहे हैं। दही नॉर्मल दही है, ज़्यादा ना खट्टा है और ना ही ज़्यादा मीठा है, घर का जमा हुआ नॉर्मल दही है। तो यहाँ पे तीन से चार चम्मच हम दही ऐड कर देंगे। अब इसमें हमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है और ढक्कन बंद करके हमें इसका स्मूथ सा बैटर एक तैयार कर लेना है। अब इसको हमें निकाल लेना है एक बाउल में। तो यहाँ पे हम ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। इसकी क्वांटिटी मतलब इसकी बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो गाढ़ी ही है, ज़्यादा हमने पतला इसको नहीं रखा है। एक कटी हुई बारीक प्याज ऐड करेंगे, एक कटी हुई टमाटर ऐड कर देना है और यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्ची को बारीक हमने चॉप कर लिया है वो ऐड करेंगे। अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्ची थोड़ी सी कम कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे अब हम डालेंगे चावल का आटा। तो चावल के आटा भी पहले हम नमक डाल दे रहे हैं स्वाद के अनुसार, उसके बाद हम चावल का आटा ऐड करेंगे। तो यहाँ पे बड़े चम्मच से हम चावल का आटा ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे थोड़ी सी छोटी चम्मच से आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आमचूर पाउडर ना हो तो नींबू के जूस भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब इनको हाथों की मदद से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। हाथों की मदद से ही हमें इसको मिला लेना है। अलग से हमें इसमें पानी वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, बगैर पानी के ही हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। ये बहुत ही बढ़िया सा हमारा नाश्ता जो है वो बन के तैयार होता है। थोड़े से हाथों में कुकिंग ऑयल भी डाल लेंगे ताकि हमारा जो बैटर है वो ज़्यादा चिपके नहीं, बहुत ही आसानी से हमारा नाश्ता जो है वो बन जाए। अब यहाँ पे थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और थोड़े से पोर्शन लेके हम हाथों पे इसको अच्छे से सेट करेंगे और हाथों पे रख के इसको, और जैसे हम डोनट बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमको इसको बना लेना। थोड़ा सा चिपटा करेंगे और इसको बीच से होल कर देंगे उंगली की मदद से। इसी तरीके से हम यहाँ पे सभी को बना लेंगे और एक जाली वाले बर्तन में थोड़े से कुकिंग ऑयल डाल के और इसको रख देंगे सारे नाश्ते को एक बार में ही। और पहले ही हमने गैस चूल्हे पे पानी रख दिया था गर्म होने के लिए ताकि टाइम ना लगे। और यहाँ पे अब जाली वाले बर्तन को इसके ऊपर रख देंगे गर्म पानी के ऊपर और ढक्कन बंद करके इसको हमें पका लेना है ताकि ये भाप में बहुत ही बढ़िया से पके। तो यहाँ पे हम लगभग छः से दस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे भाप में बनने के लिए। ये भाप में अच्छे से बन चुका है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेंगे और इसको हमें निकाल के प्लेट में सर्व कर लेना है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा ठंडा करके निकाल के प्लेट में सर्व कर लिया है। और यहाँ पे देखिए कितना बढ़िया बना है। आप इसको फ्राई करके भी खा सकते हैं और इसको बिना फ्राई किए भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही हेल्दी होता है। तो यहाँ पे हमने टमाटर की चटनी के साथ इसको सर्व किया है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से प्यारी सी रिक्वेस्ट है, आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा और घंटी का बटन जो है उसे ऑल पे ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय।